हेलो एवरिवन स्वागत है आप लोगों का मेरे यूटूब चैनल LWD जॉब में बिल्कुल नया विज्यापन आ गया है DSSB सिक्षक भर्ती 2024 पर्मानेंट गॉर्मेंट जॉब रहने वाली है 9 जनवरी से आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे नर्सरी, PZT, PRT, TZT सभी की बात करने वाले हैं बड़ी संख्या में जो है वेकेंसी आ चुकी है तो यहाँ पर देखेंगे आप गॉर्मेंट ओफ एंसिटी ओफ डेली और ये है अड़्वर्टीजमेंट नंबर नर्सरी, नर्सरी टीचर के लिए कितने पदों पर वेकेंसी आई है कौन भर सकता है इसे ओपनिंग डेट रहेगी 9 जनवरी 2024 क्लोजिंग डेट रहेगी 7 परवरी 2024 तो यह असिस्टेंट टीचर नर्सरी की पोस्ट है और यहाँ पर आप देख सकते हैं सैलरी जो है काफी अच्छी यहाँ पर सैलरी की अगर हम बात करें तो नर्सरी टीचर को जो है साथ हजार सैलरी बिलकुल मिलेगी ग्रेड पेज 4200 असिस्टेंट टीचर नर्सरी के लिए आवेदन कौन कर सकेगा तो यहाँ मैं आप लोगों को बता दू जिन स्टुडेंट्स ने किया है बिएड नर्सरी में और उनके पास एंटिटी कोर्स है या फिर प्री प्राइमरी लिवल का कोई भी सर्टिपेकेट डिप्लॉमा डिग्री आपने किया है तो बिलकुल इन पदों के लिए आप आवेदन कर सकते हैं और यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट के लिए जो है टोटल नंबर ओफ वेकेंसी 1261 यह तो रिजर्व है इसके अलावा असिस्टेंट टीचर नर्सरी की 120 जहां मेल फीमेल दोनों अप्लाइ कर पाएंगे और 74 जहां यहाँ पर New Delhi Municipal Council की तरफ से 74 है कुल जहां यहाँ पर नर्सरी टीचर के लिए 1455 वेकेंसी है जिसमें 1261 जो है फीमेल के लिए रिजर्व है और कैटिगरी वाइस भी जो है दी हुई है तो वो आप देख लेंगे Next जो है PZT की पोस्ट के लिए कौन कौन से सब्जेक की वेकेंसी है वो हम देख लेते हैं बिल्कुल आज का ही जो है यह notice advertisement जारी हुआ है अभी short notice है detail में जो है बिल्कुल main website पर आ जाएगा जहां age criteria वगरा यह सारी चीज़े हम देखेंगे qualification ठीक है अभी जो है यहां पर कौन कौन से subject की कितने पदों पर वेकेंसी आई है यह जारी हो चुगा है तो यहां पर कौन कौन से subject की वेकेंसी है एक आपको बता दू male और female दोनों की अलग-अलग जो है वेकेंसी आती है PZT हिंदी में male female की अलग है की वेकेंसी है जैसे direct rate of education में male की है female की है और इसके अलावा New Delhi Municipal Council में PZT Maths की है PZT Physics की वेकेंसी आई है Chemistry की आई है Biology की आई है PZT Economics की आई है Commerce की आई है PZT History की आई है male female दोनों अलग है PZT geography subject की वेकेंसी Political Science की आई है उसके बाद देखिए Sociology subject की है Physical Education Teachers की वेकेंसी है Home Science Teachers की वेकेंसी है तो ये जो है PZT में है अभी TZT और PRT की जो है वो बिल्कुल आप लोगों को एक दो दिन में पता लग ही जाएगी कौन कौन से subject की कितने बदों पर वेकेंसी आ रही है और total number of वेकेंसी कितनी है तो यहाँ आप देख सकते है सभी का ठीक है Male, female बिल्कुल अलग है ये देखिए कुल जो है PZT में PZT में थोड़ा कम ही आती है TZT और PRT में ज़्यादा वेकेंसी आईगी 297 पदों पर वेकेंसी आईगी है Job location जो है यहाँ पर देली ही रहेगी और salary जो है आपको बता ही रही हूँ मैं कि nursery teachers के लिए जो 60,000 salary है तो PZT के लिए आप मान ही सकते है कितनी हो सकती है तो जो भी candidate यहाँ पर government job पाने के लिए तयारी कर रहे है बिल्कुल जो रोशोरो से तयारी जो है वो start कर दे जहाँ पर भी आप पहले पढ़ा रहे है तो वहाँ पढ़ाते रहे है क्योंकि पढ़ाते हुए जो है पर काफी अच्छी तयारी हो जाती है और यह जो है वो बिल्कुल सरकारी नौकरी है जैसे ही TZT की और PRT की वेकेंसी आती है बिल्कुल चैनल के मादिम से आपको बताई जाएगी तो यह complete information थी जो कि मैंने आप लोगों को provide कराई है जैसे ही detail में advertisement जारी होता है चैनल के मादिम से आपको बताई जाएगा Thank you